हेलो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ कि Microsoft Excel से आप वेब पेज या वेब डिजाइनि किस तरह से कर सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, जैसे मैंने Google Chrome ओपिन किया, इसमें एक लिंक पेश्ट करता हूँ, आप पेश्ट करते ही एक वेब साइट बना सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, आप मेरे वीडियो को गया से वाच कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आप ससल मीडिया को भी लिंक कर सकते हैं, यहां से आप मेरे social media पे लोगिन करके जा सकते हैं और साथ में जितने भी thumbnail और जितने भी icon है चाहे sign up करना चाहते हैं लोगिन करना चाहते हैं सबी को आप link कर सकते हैं तो इसे किस तरह से किया है इसके बारे में जाम लेते हैं सबसे पहले मैं Microsoft Excel ओपन कर लेता हूँ ओपिन करने के बाद मैं view पर चला जाओंगा यहां से grid line को हटा दूँगा और उसके बाद चला जाओंगा page layout पे यहां से background select कर लोगा आप अपना picture ले सकते हैं मैं यहां से picture add कर लेता हूँ और एक background तयार हो जाएगा उसके बाद मैं इसके heading को भी हटा जेता हूँ उसके बाद insert में जाके यहां से एक shape ले लेता हूँ जो button के रूप में होगा इसके color effect जिस तरह से आप रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं मैं यहां से color और इसके effect यहां पर ले लूँगा लेने के बाद इसके बाद मैं इसे copy करके paste कर लूँगा पेश्ट करने के बाद एक मीनू बार की तरह ही से मैं copy paste करके बना लेता हूँ आप भी बना लीजेगा और बना लेने के बाद इसके बाद मैं दुसरे एक shape लूँगा तो मैं यहां से insert दे एक shape लूँगा दूसरे बटन जैसे मैंने sign up और login के लिए बनाया है तो मैं यहां इसके color को change कर लेता हूँ इसके outline को भी हटा देता हूँ और इस copy करके इससे paste कर लूँगा इससे भी color change कर देता हूँ अब इस पे text add कर लेता हूँ इसमें मैं login type कर लेत हूँ टाइप करने के बाद इसके font color को मैं change कर देता हूँ यहां से font color bold उसके बाद इसमें भी text को edit कर लेता हूँ यहां लिख देता हूँ sign up उसके बाद इसे भी मैं bold कर दूँगा अब मैं चला जाओंगा फिर से insert में यहां से एक जितने भी मेरे icon photo है अब भी अपना icon download कर लिजेगा मैंने download करके रखा है अब इसे में select कर लेता हूँ और इसके size को maintain करके इसे arrange कर लेता हूँ आप भी arrange कर लिजेगा तो मैं इसे एक एक करके arrange कर लूँगा और साथ ही एक text box लेंगा और इसके header को या इसके heading को मैं यह type कर लूँगा जिसके बारे में icon आप बैठान कर लिजेगा मैं इसके arrange करके आपको बताता हूँ इस तरह करके आप arrange कर लिजेगा arrange करने के बाद फिर मैं चला जाओंगा यहां से वाडा टेक लेलूँगा heading के लिए जैसे gda zone और इसके size को मैं maintain कर लूँगा maintain करके इसे में adjust करके यह header के लूप में आपको लगा दूँग और लगा देने के बाद मैं चला जाओंगा seat पर यहां पर seat के name को rename कर दूँगा यह home कर देता हूँ और जितने भी blank seat है उसे में delete कर दूँगा delete करने के बाद अब क्या करूँगा home पे मैं यहां से move and copy करके seat को create कर लूँगा second seat create हो जाएंगे फिर next और इसके नाम को मैं पहले rename कर लेता हूँ यह हमारे sign up seat है second film मैं और एक create कर लेता हूँ उसके create करने के बाद इसके भी name को change कर दूँगा इसे login कर देता हूँ login करने के बाद अब मैं चला जाओंगा home पे home फिर यहां पे एक shape ले लूँगा जहां पे मैं thumbnail adjust करने वाला हूँ और इसके color को change करके मैं फिर चला जाओंगा insert में यहां से मैं जितने भी thumbnail download किये हैं आप link पी कर सकते हैं लेकिन उसके लिए coding के जरुवत होगी तो मैं आपको simple way में बताना चाहता हूँ तो आप जितने भी thumbnail हैं उसे download कर लिजे और यहां पर सारे को add कर लिजे एड करने के बाद इसके size को maintain कर लिजेगा और arrange कर दीजेगा तो मैं इसे arrange करके आपको फिर से बताता हूँ तो जब इसे आप arrange कर लिजेगा तो आपके कुछ इस पर करके हो जाएंगे और arrange करने के बाद फिर में चला जाओंगा sign up में या sign up के page को आपको design करके बताता हूँ इस तरह करके आप sale को merge करके यहाँ पर header दे दीजेगा sign up और इसके बाद इसके सारे detail जो भी है name, full name हुए email id उसके बाद phone number इस तरह करके आप पूरे data का entry कर लिजेगा तो मैं data का entry एक एक कर लेता हूँ पास्वड रिटाइप पास्वड इस तरह करके आप type कर लिजेगा मैं पूरा एजरेस्ट कर लेता हूँ पहले, एजरेस्ट करने के बाद इस तरह का आपके पूरे बन जाएंगे इस तरह एट करने, टेक्स एट करने के लिए उसके color को white कर लिजेगा, इस तरह अगर के आपको पूरा website तयार हो जाएगा, अब मैं चला जाओंगा login seat फे, अब यहाँ पे login के page को भी मैं बना लेता हूँ, इस तरह अगर के आप sale को select कर लिजेए, और उसके बाद उसके color को change क कर लिजेगा, इसके background color change होने के बाद, आप sale को select कर लिजेए, कहाँ पर user and password करना है, इस तरह करके आप पहले sale को merge कर लिजेए, मैं यहाँ पे दो sale को merge कर रहा हूँ, और इसके color को भी जहाँ text add करना है, उसे मैं change कर दूँगा, यहाँ पे type कर लोंगा user name और second password, उसके बाद यह हो जाने के बाद, इसके text को adjust करके, इसे bold करके size को बढ़ा कर लेता हूँ, और adjust करने के बाद, यहाँ से मैं button को copy करके, paste कर लोंगा, अब paste हो जाने के बाद, इसके heading को भी type कर लेता हूँ, यहाँ मैं login type कर लोंगा, और इसके size को adjust करके, चला जाओंगा, फिर से यहाँ स से कलर चेंज करके इसे कोपी कर लेता हूं और यहां पर लिख देता हूं इफ फॉर्गेट पासवर्ट देन क्लिक एर यह टेक्स एक मैं लेवल दे दूंगा और इसे एजस्ट कर लेता हूं इस तरह करके आप लोग इन पेज पूरी तरह से तयार कर सकते हैं साइन अप मेरा तयार है अब यहां पे मैं लिंक किस तरह से करूँगा तो राइट क्लिक करके आप चले जाए हाई पर लिंक पे यहां पे सेकेंड ओप्सन आपको दिखेगा पेज इंदर डोकुमेट यहां से आप अपना सीट या पेज सेलेट कर लेजिए यह साइन अप के लिए मैं साइ जाएगा जब आप जैसे ही बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका पेज उपेन हो जाएगा इस तरह करके साइन अप में यहां से मैं लौगीन पे किलिक करता हूँ तो लोगीन पेज पे चला जाओगा तो आप मैं क्या करूंगा होम पे जाने के लिए मैं सीट पर क्लिक करके बटन पे होम बटन पे किलिक करके मैं चला जाओंगा होम पे तो इसके लिए मैं इसी तरह का सेम राइट किलिक करके इस पहाई पर लिंक कर लूँगा होम को इस तरह करके एक पेज पे हुए मैंने जितने पेज बनाये हैं सभी के होम पे राइट किलिक करके इसे होम के साथ ल चला जाएगा यह होम पर आगए अब मैं चला जाओंगा वेबसाइट को किस तरह से लिंक करूंगा तो उसके लिए मैं इस पर राइट क्लिक करके यहां फर्स्ट ओप्शन जो आपका इस जिस्टिंग पेज और वेबसाइट है वहां पर जाके नीचे में यू आरेल टाइप कर दूँगा या आप यहां पर पेश्ट कर दीजिएगा इसी तरह सोशल मीडिया पर भी आप लिंक पेश्ट कर लिजिए और इस तरह करके थम लेन पर भी जितने थम लेन उसके वीडियो को लिंक करके पेश्ट कर लिजिएगा पेश्ट करनी के बाद आप चले जाएएग यहां से सलीट कर लिटेगा और शबसे पहले आप टाइटल को चेंज कर लिजेगा टाइटल लाम चैसे ओपिन जो होगा वह आप किस टाइटल से ओफिन फोगा तो यहां पर मैं GTA जूँ टाइप कर लेता हूं टाइप करने के बाद पिर चले जाए टूल पे टूल पे जाने के बाद वेप आप्शन पर आजाईए वेप आने के बाद पहला जर्णल है इसे अंचेक कर लिजिए सेकेंड है प्राउजर प्राउजर में तीसरा ओप्षन है उसे अंचिक कर लिजेगा, बाकी सभी को क्लिक कर लिजेगा, और फिर तिसरा जो option है, उस पे चले जाएए, फाइल्स में इसे सब सेलेक्ट कर लिजे, उसके अच्छो था पिक्चर में, यहां पर आप इसकीन साइज आपका जो है, वो जरू सेलेक्ट किजेगा, ने तो आप का स्कीन का जो वेपसाइट जो आपने बनाए है, वो पूरे दूनेले दिखेंगे, इसलिए, इसकीन साइज और पिक्सल पर इंच, आप अपने स्कीन के हिसाफ से सलेक्ट कर लिजेगा, करके, उसे ओके करके, आप सेप कर लिजेगा, और एक option आएगा, उसे यह कर ओपेन हो जाएगा, अब मैं यहां से जैसे भी कोज, जो भी लिंक मैंने तयार किये है, उस पर क्लिक करके, मैं उस लिंक पर चला जाओंगा, जैसे मैंने यूटूब स्लेट किया, यहां पर मेरे चाइनल आगा है, आप यहां से वीडियो देख सकते हैं, इस तरह करके, आपने साइन अप और लोगिन पेज बनाए है, उस पर डाटा इंटी किस तरह से करेंगे, मैं आने वाले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि इसमें कोडिंग की जवरत होगी, आज के लिए धन्यवाद,